Stock queries के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये भाई साहब को पहचान रहे हैं आप? ये जनाब अमिताभ बच्चन जी नाम है इनका। आप पहचान रहे हैं, शायद इंडिया में कोई सब बच्चा हो या कोई भी आदमी ऐसा हो, चाहे वो किसी भी उम्र का हो, शायद ही ऐसा कोई हो जो इनको ना पहचानता हो। चाहे वो पढ़ने वाला स्टूडेंट हो, किसान हो, किसी भी फील्ड में काम करने वाला प्रोफेशनल हो, शायद ही ना इनके नाम आता हो, जानता हूँ। अब आप सरप्राइज होंगे कि भाई मैं तो शेयर मार्केट के बारे में बात करता हूँ, आप तो इनका फोटो क्यों दिखा रहा हूँ, इनसे क्या शेयर मार्केट से रिलेशन है? भाई रिलेशन है, ये भाई साहब भी शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं और इन्वेस्टर हैं। कैसे इन्वेस्टर हैं, क्या है, और जो इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया था उससे बहुत अच्छा इस बार इन्होंने पैसा बनाया, उसी से रिलेटेड मैं आपकी न्यूज़ पर लेकर आया हूँ जो कि ऑथेंटिक न्यूज़ है, और किस कंपनी में इन्होंने बनाया वो भी मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, तो मैं डायरेक्ट उस इंफॉर्मेशन पर लेकर चलता हूँ आपको न्यूज़ पर। आगे बढ़ने से तो पहले दोस्तों मैं बता दूं कि आपको ये इकोनॉमिक्स टाइम्स मार्केट का ये ऑफिशियल इनका न्यूज़ चैनल है, और ये देख लीजिए किस दिन का न्यूज़ है। ठीक है, ये देख लीजिए आप, 5 दिसंबर 2022 का crorepati stock Amitabh Bachchan makes multi bagger return from small cap. ठीक है, 4 दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि जितने भी सीजन इन्वेस्टर होते हैं या बड़े लोग होते हैं, स्मॉल या माइक्रो कैप में इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं, क्योंकि वेल्थ क्रिएशन का एक बहुत अच्छी पॉसिबिलिटी रहती है उसमें और जल्दी पॉसिबिलिटी रहती है। देखिए, Bollywood mega star Amitabh Bachchan patience, यही मेन वर्ड है। ठीक है, पेशेंस, यही मेन इन्वेस्टिंग का साइकोलॉजी होती है कि भाई वक्त दो, पेशेंस रखो, to hold a small cap stock for long term. ठीक है, ये दूसरा टिपिकल वर्ड है। Is paying off the share of DP wires, जो कंपनी का नाम है Dp wires है, have rallied over 5 times since 2017 when it got listed on NSE SME exchange. 2017 से जब लिस्ट हुआ था ये कंपनी डीपी वायर का, तब से इन्होंने होल्ड करके रखा हुआ और फाइनली अभी 2022 में आकर इनका शेयर 5 गुना हो गया है। End of September Amitabh Bachchan holding remain on the same 2.45%, यानी कि तेरह लाख एक, तेरह करोड़ इकतालीस लाख अट्ठारह हजार चार सौ शेयर उन्होंने उस टाइम पर लिया था 5 अक्टूबर 2017 को। ठीक है, जो कि शेयर एक्सचेंज से माइग्रेट होकर आ गया मेन बोर्ड में 17 जनवरी 2022 को। ठीक है दोस्तों, अब मैं थोड़ा सा और इसको नीचे लेकर चलता हूँ। ये देखिए, during the IPO, during the IPO stock was 75 रुपया पर वो शेयर इस टाइम पर लिस्ट हुआ था। ठीक है, the current value of Big B investment DP wire is nearly 13.4 crore.
ठीक है, the stock was trading around 400% और जब ये कर रहा है since listing it has astonished 444% का रिटर्न दिया है लिस्टिंग तरफ से, और आ, इस ईयर में यानी कि 2022 में ऑलरेडी इसने 58% का रिटर्न दे दिया है। ठीक है दोस्तों, अब हम चलते हैं शेयर के टेक्निकल डाटा पे लेके मैं आपको चलता हूँ। टेक्निकल इसके डाटा पे मैं आपको लेके चलता हूँ। ये देखिए डीपी वायर्स का ये टेक्निकल डाटा है जो कि आज का प्राइस 440 पे क्लोज हुआ है, तीन थ्री पॉइंट फोर परसेंट का आज के दिन इसमें तेजी रहा। मार्केट कैपिटलाइजेशन 597 करोड़ का है, यानी कि स्मॉल कैप की कंपनी है। करंट मार्केट प्राइस 440 है, आपने देख लिया। 52 वीक हाई लो का जो है, 52 वीक का हाई बनाया था 503 रुपया और लो बनाया था एक सौ बानवे रुपया। स्टॉक पी ट्रेड कर रहा है 18.6 के रेट पे और आर ओ सी ई जो है 27.7 है ना, आर ओ ई जो 21.2 है। ये दोनों बेहतरीन पैरामीटर है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के स्टॉक सिलेक्शन के लिए और दोनों ही बड़ा अच्छा रेशियो है। फेस वैल्यू दो का है, दस का है और डिविडेंड भी सालाना देता है, 0.23% का डिविडेंड का है। इंडस्ट्री का पी 17.5 है कंपेयर टू एकदम अच्छी प्राइस पर अवेलेबल है। डेप्ट टू इक्विटी ऑलमोस्ट निग्लिजेबल है compare to market price. EPS 23.4 है, 5 ईयर्स का प्रॉफिट वैल्यू देखिएगा तो 42.1 है और सेल्स ग्रोथ जो है 25.7 है दोस्तों। ठीक है, अब मैं आपको इसके चार्ट पे लेकर चल चलता हूँ। ये देखिए, मैं इसके आपको चार्ट पर थोड़ा सा जूम करके मैं दिखा दूँ। देखिए इस पीरियड में शेयर कहीं लिस्ट हुआ था और इसी पीरियड में यानी फरवरी 2017 के आसपास में ये शेयर आया था, उस टाइम से ये दिखा रहा हूँ। ये डीपी वायर्स का मैं वीकली चार्ट लेके आया हूँ ताकि आपको सही तरह से दिखा दूँ। और इसी पीरियड वगैरह के बीच में अमिताभ बच्चन साहब ने अपना, इन्होंने अपना बनाया था। ठीक है जी, उसके बाद से फिर ये कंसोलिडेशन का फेज रहा और फिर जब मार्केट उसके बाद से निकला इसने, यानी कि अपने 100 का लेवल को जब से निकाला उसके बाद से इसने काफ़ी दिन तक, काफ़ी वीक तक 100 के आसपास रहा और एक बार इसको निकाला तब से कंटिन्यू इसमें अपसाइड मोमेंट ही वीकली बेसिस पर आप देखेंगे कभी भी किसी भी अपने वीकली लो को प्राइस ऊपर जाता है, नीचे आता है, कंसोलिडेट करता है। जैसे यहाँ पर देखिए कंसोलिडेट किया इतने वीक, फिर ऊपर भागा, फिर स्टे किया, फिर नीचे आया, फिर इतने वीक लगभग 4 महीना के आसपास में इंसान कंसोलिडेट किया और फिर एक न्यू हाई बनाता है। अभी फिर प्राइस नीचे आ, आने की कोशिश कर रहा है, ये नीचे आकर कंसोलिडेट कर रहा है, फिर एक जिस तरह का ये पैटर्न बना है कंसोलिडेशन अपसाइड, फिर कंसोलिडेशन, फिर अपसाइड, उस तरह का उम्मीद है कि ये और आगे ऊपर जाएगा। ये वीकली चार्ट मैंने लगा के रखा हुआ है। ठीक है, तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग में सबसे सबसे जो मेन चीज़ है कि भाई जब आपने स्टॉक सिलेक्शन है और स्टॉक सिलेक्शन कर लिया, यानी कि आपका इन्वेस्टमेंट आइडियोलॉजी जो है उसके हिसाब से आपने स्टॉक सिलेक्शन कर लिया, उसके बाद लॉन्ग टर्म तक इसको होल्ड करना है।
ठीक है, यानी पेशेंस रखना है, होल्ड करना है, तभी जाकर रिवार्ड आप इंजॉय कर सकते हैं। और इन्वेस्टिंग का नजरिया ये होता है कि कभी भी स्टॉक है कि 10 से 15 साल 20 साल के लिए इन्वेस्टमेंट किया जाता है, तभी उसको इंजॉय किया जा सकता है। तो जो उम्मीद करता हूँ कि इन्फॉर्मेशन ये आपके लिए इंकरेजमेंट रहे कि देखिए अमिताभ बच्चन साहब ने भी कैसे पेशेंस रखा, होल्ड किया, तभी जाकर वो आज इंजॉय कर रहे हैं इस तरह के। तो इसलिए आप लोग का भी स्टॉक सिलेक्शन का नजरिया क्लियर होना चाहिए और एक बार स्टॉक सिलेक्शन कर ले, इन कर ले, तो आपका एक फंडामेंटल बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि भाई थोड़ा सा अगर कहाँ पर हम प्राइस पर इन किए, अगर थोड़ा सा नीचे भी गया तो कोई इशू नहीं है, हम इसको लॉन्ग टर्म के लिए लेकर चलाएँ। यानी कि थोड़ी बहुत जो है मार्केट वाइज करेक्शन आपको आपके डिसीजन को चेंज नहीं करना चाहिए। ठीक है ना दोस्तों, आप अब बने रहेंगे तभी जाकर इंजॉय कर पाएंगे लॉन्ग टर्म रिटर्न का या कंपाउंडिंग का। जो शेयर मार्केट का फिलोसफी होता है, कंपाउंडिंग का इंजॉय किया जाता है, तो उसी का तभी आप इंजॉय कर पाएंगे। ये सिर्फ आपके इंकरेजमेंट के लिए था, ये मैंने इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर किया। मैं किसी तरह से आपको इंकरेज नहीं कर रहा हूँ कि जाइए और इस शेयर में बाई कर लीजिए। बाई करने से पहले आप अपना रिसर्च कर लीजिए, अपने इन्वेस्टमेंट अमाउंट देख लीजिए, अपना रिस्क एपेटाइट देख लीजिए, उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट का आप प्लान कीजिएगा। ठीक है दोस्तों।